याकूब की पत्री पांचवां अध्याए हे धनवानों सुनतो लो तुम अपने आने वाले क्लेशों पर चिला कर रो तुम्हारा धन बिगड़ गिया और तुम्हारे वस्त्रों को कीडे खा गए तुम्हारे सोने चांदी में काई लग गई है और वह काई तुम पर गवाही देगी और आग की नई तुम्हारा मांस खा जाएगी तुमने अंतिम युग में धन बटो रहा है देखो जिन मजदूरों ने तुम्हारे खेत काटे उनकी वह मजदूरी तो तुमने धोखा दे कर रख ली है चिला रही है और लबने वालों की दोहाई सिनाओं के प्रभु के कानों तक पहुच गई है तुम प्रत्वी पर भोग विलास में लगे रहे और बड़ा ही सुख भोगा तुमने इस बध के दिन के लिए अपना हिर्दय का पालन पोशन करके मोटा ताजा किया तुमने धर्मी को दोशी ठहरा कर मान डाला वह तुम्हारा सामना नहीं करता सो हे भायो प्रभु के आगमन तक धीरज धरो देखो ग्रहस्त प्रत्वी के बहुमूल्य फल की आशा रखता हुआ प्रथम और अंतिम बर्षा होने तक धीरज धरता है तुम भी धीरज धरो और अपने हिर्दय को द्रड करो क्योंकि प्रभु का शुभागमन निकट है हे भायो एक दूसरे पर दोश न लगाओ ताकि तुम दोशी न ठेरो देखो हाकिम द्वार पर खड़ा है हे भायो जिन भविश लखताओं ने प्रभु के नाम से बाते की उन्हें दुख उठाने और धीरज धरने का एक आदर्श समझो देखो हम धीरज धरने वालों को धन्य कहते हैं तुमने एयूप के धीरज के विशे में तो सुना ही है और प्रभु की ओर से जो उसका प्रतिफल हुआ उसे भी जान लिया है जिससे प्रभु की अत्यंत करुणा और दया प्रगट होती है पर हे भाईयो सबसे स्रेष्ट बात यह है कि शपत ना खाना ना स्वर्ग की ना प्रत्वी की ना किसी और वस्तु की पर तुम्हारी बाचीत हां की हां और नहीं की नहीं हो कि तुम दंड के योग्य ना ठहरो यदि तुम्हें कोई दुखी हो तो वह प्रार्थना करें यदि आनंदित हो तो वह स्तुती के भजन गाए यदि तुम्हें कोई रोगी हो तो कलीसिया के प्राचीनों को बुलाए और वे प्रभु के नाम से उस पर तेल मल कर उसके लिए प्रार्थना करें, और विश्वास की प्रार्थना के द्वारा रोगी बच जाएगा, और प्रभु उसको उठा कर खड़ा करेगा, और यदि उसने पाप भी किये हो, तो उनकी भी शमा हो जाएगी. इसलिए तुम आपस में एक दूसरे के सामने अपने अपने पापों को मान लो, और एक दूसरे के लिए प्रार्थना करो, जिससे चंगे हो जाओ, धर्मी जनकी प्रार्थना के प्रभाव से बहुत कुछ हो सकता है. एलिया भी तो हमारे समान दुख सुख भोगी मनुश्य था, और उसने गिड़गड़ा कर प्रार्थना की कि मेह न बरसे, और साले तीन वर्ष तक भूमी पर मेह नहीं बरसा, फिर उसने प्रार्थना की तो आकाश से वर्षा हुई और भूमी फलवंत हुई. हे मेरे भाईयो, यदि तुम में कोई सत्ति के मारक से भटक जाए और कोई उसको फेर लाए, तो वह यह जान ले कि जो कोई किसी भटके हुए पापी को फेर लाएगा,